Okay guys, तो मैं स्पॉन हो चुका था एक ट्री के ऊपर। तो भाई ट्री के ऊपर कौन स्पॉन देता है? ओके गाइस, मजाक से हटके सीरियस की तरफ, मैं हूं four x four gaming. YouTube पर आपने मेरा एक ना एक वीडियो तो देखा होगा minecraft का हंड्रेड डेज का, क्योंकि मैंने काफी सारे वीडियोस बनाए हैं हंड्रेड डेज के, और मेरी जो सबसे पॉपुलर वीडियो थी हंड्रेड डेज की, उस पे ओवर नाइन मिलियन व्यूज और फोर हंड्रेड के समथिंग लाइक्स हैं। तो इससे क्या पता चलता है, यानी कि मैं हंड्रेड डेज के वीडियोस बहुत ही ज्यादा बढ़िया बनाता हूँ और लोगों को मेरे हंड्रेड डेज के वीडियो पसंद भी आते हैं। तो मैंने सोचा इस बार का जो हंड्रेड डेज का वीडियो होने वाला है वो बहुत ज्यादा डिफरेंट बनाऊं मैं। एंड लिटरली गाइस, इस वीडियो को बनाने में मेरे को सत्रह से अठारह घंटे लगे, इंक्लूडिंग एडिटिंग, यानी रियल लाइफ के चार से पांच दिन। तो गाइस इसको अप्रिशिएट जरूर करना, आप एक लाइक कर सकते हो। एंड इस वीडियो में मेरे कुछ गोल होने वाले हैं, क्योंकि भाई ये वीडियो गोल से भरी पड़ी है। एंड जो मैं मोड पैक खेल रहा हूँ वो है ऑल the mod eight, और इसके डेवलपर्स को इसको create करने में लगभग एक साल का समय लगा है। तो सोचो भाई ये मोड पैक कितना ही खतरनाक और टफ होगा और लॉन्ग भी होगा। इस मोड पैक में मैं इमर्सिव से स्टार्ट करूंगा, यानी कि बिल्कुल जीरो से, और जाऊंगा पूरा मॉडर्न की तरफ और हाई टेक्नोलॉजी की तरफ। साथ में हम कुछ ऐसे बॉसेस को भी मारेंगे जिसका हेल्थ हजारों में होगा भाई, और हम एक ऐसा इन्फिनाइट गियर बनाने वाले हैं, इन्फिनाइट एनर्जी बनाने वाले हैं, ऑटोमेटिक mob farm बनाने वाले हैं, जिसको देख के आपका दिमाग सच में हिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाई ट्री के ऊपर कौन स्पॉन देता है? तो चलो कोई बात नहीं गाइस, मुझे यहाँ से निकलना होगा फटाफट और अपने लिए एक बढ़िया सी जगह ढूंढनी होगी। लेकिन गाइस इस मोड पैक के स्टार्ट होते के साथ मैं आपको एक बढ़िया चीज बता दूं कि हम इसमें पेड़ों पे से फ्रूट तोड़ के खा सकते हैं। प्लस गाइस when mine की मदद से पूरे के पूरे ट्री को एक साथ उड़ा सकता हूं। और यहाँ पे मैंने अपने वुडन का टूल बना लिया गाइस। अब मुझे यहाँ पे विलेज भी पास ही में ही मिल गया है और खाने का इंतजाम भी हो गया। तो चलो क्यों ना भाई इस विलेज को थोड़ा एक्सप्लोर किया जाए। और भाई यहाँ पे देख रहे हो एप्पल इस तरीके से पेड़ पे मिल जाती है। अब मुझे इस गाँव के पहले ही घर में एंटर करना था और उस घर में मेरे को अजीब सी चीज देखने को मिली। साइंटिस्ट मिला जिसके पास कुछ कंप्यूटर रखे थे और उस कंप्यूटर में लिखा था प्लीज सब्सक्राइब करे भाई, क्योंकि गाइस बहुत सारे लोग सब्सक्राइब ही नहीं करते हैं। तो भाई यहाँ से मेरे को जो काम की चीज लगी वो थी टॉर्च, और एक अजीब सा पेट दिखा मुझे जिसके कमर पे एक गिफ्ट बॉक्स था। मुझे लगा भाई वो गिफ्ट बॉक्स मुझे मिलेगा, लेकिन नहीं मिला। उसके बाद मैंने when mine का यूज करते हुए यहाँ की ग्रास वगैरह को क्लीन किया, क्योंकि मैं यहाँ पे ही अपना घर बनाने वाला था भाई। अब जैसे ही मैं स्पॉन हुआ ना, मेरे को पास में ही प्लेन बायो मिल जाएगा, ये मैंने नहीं सोचा था भाई। मुझे यहाँ पे ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत पड़ेगी नहीं। और यहाँ पे मुझे अपने लिए एक छोटा सा रहने के लिए दो बाय दो का घर भी मिल गया, जहाँ पे मैंने चेस्ट वगैरह लगा के, फर्नेस वगैरह लगा करके, क्राफ्टिंग टेबल वगैरह बना करके अपना टेम्परेरी हाउस बना लिया। और हाँ, कुछ चीजें मैंने बाहर से भी चुरा ली भाई। वो बात अलग है, विलेजर्स को बुरा लगे तो भाई लगता रही है, बेचारे भले मानुस होते हैं भाई, इन्होंने हमारे लिए तो ये सब चीजें बना के रखी है।
तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ?
खैर गाइस मेरा यहाँ पे टू बाई टू का मकान बन के रेडी है भाई। मकान मतलब बनाया क्या यार, बना बनाया था। तो यहाँ पर मैंने अपने लिए एक माइन भी रेडी कर दी है। वो बात अलग है कि मैंने अभी माइन कुछ नहीं किया भाई, बस इसको बाहर से सजा दिया है और उसके लिए भी मेरे पास लकड़ियाँ कम पड़ गई है। तो यहाँ पे मैं when mine का यूज करने वाला हूँ। और गाइस when mine को हम यहाँ पे अपनी तरफ से भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि हमें जिस तरीके का when mine करना हो। तो मैं यहाँ पे अभी स्टेयर्स के तरीके का When mine करने वाला हूँ और अपने लिए यहाँ पे स्टेयर्स बनाने वाला हूँ नीचे की तरफ। वो बात अलग है भाई, इसको करने पर बहुत सारा सैचुरेशन जाता है, मतलब भूख बहुत ज्यादा लगती है minecraft में। वैसे इसमें मैंने और भी सारी चीजें देखी कि भाई मेरे को और भी कोई आसान तरीका मिल जाए कि मैं माइनिंग बहुत जल्दी कर सकूं। हाँ, इसमें बहुत सारी माइनिंग की चीजें हैं जैसे कि ऑटो माइनर वगैरह, बट उनको बनाने के लिए भी मेरे को बहुत सारे रिसोर्सेज चाहिए होंगे, आयरन वगैरह, कॉपर वगैरह, जो कि अभी मेरे पास नहीं है, तो उसी को माइन करना पड़ेगा मुझे पहले। और अब मेरे पास स्टोन के टूल आ गए हैं तो इसको करने में थोड़ा सा मेरे को आसानी रहेगी। वो तो अच्छा है भाई, यहाँ पे पेड़ों पे एप्पल वगैरह लगे हुए मिल जाते तो मेरे को यहाँ पे खाने की कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आ रही है। और अब बहुत सारी माइनिंग करनी है मेरे को और रिसोर्सेस इकट्ठे करने हैं ताकि मैं आगे की चीजें वगैरह, मशीनें वगैरह बना सकूं। गाइस ये वाला मोड पैक हमारा ज्यादातर मशीनों पे ही बेस्ड होने वाला है और ऑटोमेटिक चीजों पे होने वाला है, जैसे कि ऑटोमेटिक फार्म्स बनेंगे और बहुत सारे बॉस वगैरह भी देखने को मिलेंगे आप लोगों को इसमें। और भाई बहुत ही तगड़ी तगड़ी चीजें, इंचेंटमेंट वगैरह, टूल्स वगैरह भी देखने को मिलेंगे जो अपने minecraft में शायद ही देखे होंगे। और एक सरप्राइज वाली थिंग पता है क्या है, मेरे साथ मेरा एक फ्रेंड रहेगा पूरे एंड तक इस गेम में, जिसका नाम है herobrine. तो भाई पता नहीं वो कब यहाँ पे स्पॉन होगा और पता नहीं भाई मुझे उससे खतरा है क्या वो मेरा सच में दोस्त होगा। फिलहाल मुझे यहाँ पे ओस्मियम मिल चुका था भाई, क्योंकि मेरे को अपने आइटम डबल करने थे, मुझे जो भी चीज लेके आनी है ना उसको मुझे डबल करना है। तो उसको डबल करने के लिए यहाँ पर मैंने जो सबसे पहले चीज बनाई वो बनाई इनरिचमेंट चैम्बर। अब ये इनरिचमेंट चैम्बर क्या करेगा गाइस, ये मुझे कुछ एटॉमिक अलॉय वगैरह बना करके देगा, जैसे कि आप रियल लाइफ में कैपेसिटर वगैरह देखते हैं तो भाई ऐसे तरीके के अलॉय वगैरह बना के देगा। तो इनको चलाने के लिए भी गाइस बिजली की जरूरत पड़ती है। तो मैं विंडमिल बनाने की सोच रहा था, बट विंडमिल बनाने के लिए मुझे बहुत सारी चीजें लग रही थी जो कि मेरे पास नहीं थी। तो मैंने सोचा मैं सिंपली एक कोल जनरेटर बना लेता हूँ। तो मैंने कोल जनरेटर बना लिया और अपने ही एरिया को मैंने वर्ल्ड चंक कर लिया। ऐसा करने से ना जितने भी क्रीपर वगैरह होंगे ना वो मेरे एरिया में आके फटेंगे, तो भाई ये ब्लॉक नहीं टूटेंगे, तो मेरा एरिया सेफ रहेगा और प्लस ये चंक लोड भी होता रहेगा। तो ये देखो गाइस, herobrine का अल्टर यहाँ पे आ चुका है भाई, आसपास herobrine भी स्पॉन होता रहेगा, यानी मुझ पे नजर रखता रहेगा। और भाई मतलब मेरा दोस्त है कि दुश्मन होगा ये तो लास्ट में जाके पता चलेगा। फिलहाल मैं जाने वाला हूँ यहाँ पे माइन करने के लिए नीचे की तरफ। गाइस अभी जो मैं दुम दबा के भागा हूं ना स्कैली से, तो मेरे को उसने लगभग मार ही दिया था भाई। उसके एरो में ना कुछ तो लगा हुआ है जिससे कि मुझे ना वीकनेस मिल रहा था कि मैं उसको मार ही नहीं पा रहा था। तो भाई मैंने उसके डिस्पॉन होने का वेट किया और फिर उसके बाद मैं वापस से माइन करने के लिए चला गया। यहाँ पे माइन करते हुए मैं when mine का यूज कर रहा था, जिसकी मदद से मैं बहुत सारे ब्लॉक एक साथ तोड़ रहा था। वो बात अलग है कि इससे मेरा फूड जल्दी जल्दी बढ़ रहा था।
मतलब कम हो रहा था, और उसके साथ साथ भाई मेरे पिकेक्स की ड्यूरेबिलिटी भी बहुत जल्दी खत्म हो रही थी। अब माइन करते हुए गाइस मैं एक जगह पे पहुंचा जहां पे मेरे को बोनस चेस्ट मिली, जहां पर भाई एक खतरनाक चेस्ट भी थी जिससे फाइट करते हुए मुझे उसमें से कुछ चार्म्स वगैरह मिले। वो चार्म्स मेरे बहुत ज्यादा काम के थे भाई, जिसमें से एक नाइट विजन का भी था, एक वाटर ब्रीदिंग का था और एक वाटर पे वॉक करने का था भाई, और उसके साथ साथ एक डबल जंप वाला भी था जिसको क्लाउड बोलते हैं। तो मेरे को बहुत सारे चार्म्स मिल चुके थे। अब चार्म्स क्या होते हैं? चार्म्स गाइस हमारे पास ये एक एक्स्ट्रा यूटिलिटीज होती है एक तरह की, जिसको हम अपने चार्म्स वाले स्लॉट में लगा सकते हैं। जो भी लोग वेनिला minecraft देखते हैं उनके लिए बहुत नया होगा, लेकिन जिनको मॉडेड minecraft देखना पसंद है उनको समझ में आ गया होगा चार्म्स क्या होते हैं। तो इन चार्म से गाइस मैं अपनी एबिलिटीज बढ़ा सकता था और ये एबिलिटीज मेरे को सर्वाइव करने में बहुत ज्यादा मदद करेगी। तो भाई इसके उसमें बहुत सारी चीजें मुझे मिली। एक चीज बताना भूल गया कि आप इन चार्म्स को हाइड भी कर सकते हो इन टैब की मदद से। जो चार्म आपको दिखाने में अच्छा लगता है वो आप दिखा सकते हैं, बाकी के हाइड कर सकते हो। और अब जाने वाला था मैं डायमंड निकालने के लिए, जो कि मेरे को बेडरॉक लेवल पे मिले थे, और ये लगभग तीन डायमंड थे। ये तीन डायमंड आगे जाके मेरे को बहुत काम आने वाले हैं गाइस। फिलहाल मैं जाने वाला हूं ऊपर की तरफ और अपने लिए एक मशीनें सेटअप कर दूंगा मैं। और यहाँ पे गाइस मैं एक चीज बताना भूल गया कि हम अपने घर पे टीपी सेट कर सकते हैं। मतलब इस मोड पैक में ना ऑल the mod eights में हम अपने घर पे टीपी सेटअप कर सकते हैं, प्लस हम बैक कर सकते हैं। मतलब जहां से टीपी किया होगा हमने अपने घर पे, हम वापस स्लैश बैक करके उसी जगह पे जा सकते हैं जहां से टीपी किया होगा। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला है, जब आप ये मोड पैक मेरा देखते जाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसका मतलब। फिलहाल मेरे को यहाँ पे अपनी मशीनें बिठानी है, जो कि होने वाला है सबसे पहले इनरिचमेंट चैम्बर। अब ये एटॉमिक अलॉय वगैरह बनाएंगे और उन अलॉय से मैं आगे की मशीनें बनाऊंगा जिससे मेरा सामान डबल होगा। जैसे कि आप लोग फॉर्चून की मदद से वेनिला minecraft में किसी भी और को तोड़ के उसको डबल ट्रिपल कर लेते हो ना, इसी तरह से जो आपको रॉ मटेरियल मिलता है ना, आप उसका चूरा बना करके यानी कि उसके डस्ट बना करके डबल ट्रिपल चपल पांच गुना भी कर सकते हो उस आइटम को। एंड गाइस मैं वेनिला वेनिला minecraft करता रहता हूँ, वो होती क्या है? तो भाई वेनिला minecraft होती है यानी कि प्लेन, और मॉडेड minecraft होती है। वेनिला minecraft में जब आप कुछ चीजें ऐड कर देते हो नई नई, उसको मॉडेड बोलते हैं। तो अभी जिन लोगों को भी मॉडेड और वेनिला में फर्क नहीं पता था और कंफ्यूजिंग थी, उन, उनकी ये कंफ्यूजिंग दूर हो गई होगी। और इनको पावर देने के लिए मैंने कोल जनरेटर का यूज किया है। तो भाई इस तरीके से एटॉमिक अलॉय बनेगा रेड स्टोन डाल के और बहुत सारा आयरन डाल कर, और ये अलग अलग तरीके के एटॉमिक अलॉय बनते हैं जिससे अलग अलग तरीके की मशीन भी बनती है। और यहाँ पे मेरी बहुत सारी चीजें बनकर तैयार हो गई। एक वॉन्डरिंग ट्रेडर भी आ गया है भाई, जिसको देख के मैं बहुत ज्यादा खुश हो गया, क्योंकि यार वॉन्डरिंग ट्रेडर ने इसमें बहुत एपिक एपिक चीजें लेकर के आते हैं। इसके पास कुछ ज्यादा अच्छा नहीं था तो इसको भाई मैंने मार दिया, क्योंकि इसमें एक रूल है, जब तक आप पहले वॉन्डरिंग ट्रेडर को नहीं मारोगे तब तक दूसरा वॉन्डरिंग ट्रेडर नहीं आएगा, और इसमें वॉन्डरिंग ट्रेडर बहुत जल्दी जल्दी आते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैं create मोड का भी यूज करने वाला हूँ, क्योंकि इसमें एक फर्नेस बनाना आता है मुझे create मोड से, जो कि बहुत ही ज्यादा एपिक फर्नेस होता है गाइस। और वो फर्नेस मैं किस तरीके से बनाने वाला हूँ आप लोग देखना। मैं छोटी मोटी रेसिपीज की क्राफ्टिंग व्राफ्टिंग नहीं दिखाने वाला गाइस आप लोगों को, क्योंकि भाई उन चीजों के तो भर भर के ट्यूटोरियल्स पड़े हुए हैं यूट्यूब पे, वहां पे आप देख सकते हैं। बस मैं आप लोगों को ऑटोमेशंस दिखाऊंगा।
मतलब उन चीज़ों को ऑटोमेटिक कैसे करा जाता है, बस ये दिखाऊंगा मैं आप लोगों को। तो यहाँ पे मैंने create मोड की कुछ चीज़ें बची थी वो बना ली हैं, और अब मैं बनाने वाला हूँ एक पावरफुल फर्नेस जो कि गाइस बीस स्टैक को, तीस स्टैक को, जितना भी स्टैक में आपके आयरन हो कुछ भी हो उसको फटाफट से मेल्ट कर देगा। अब मेरे पास यहाँ पे भाई थोड़ी सी स्ट्रिंग की कमी पड़ रही थी तो उसके लिए मैंने फ्लैक्स को उगा लिया, क्योंकि फ्लैक्स से हम स्ट्रिंग बना सकते हैं। अब फ्लैक्स भाई झाड़ पूड़ होता है जिससे हम स्ट्रिंग वगैरह बना सकते हैं, रस्सी वगैरह बना सकते हैं। minecraft ना गाइस एजुकेशन का खजाना है, इसमें आपको रियल लाइफ की इतनी सारी चीजें देखने को मिलेगी ना जो कि आपको किताबों में कोई भी नहीं पढ़ाएगा। तो मतलब आप लोग अगर पढ़ाई नहीं कर रहे हो minecraft की मेरी ये मॉडेड वीडियो देख रहे हो ना, तो आपको सच में बहुत सारी नॉलेज मिलने वाली है इस चीज से। तो यहाँ पे गाइस मैं वाटर व्हील का यूज करने वाला हूँ अपना create मोड का पावर देने के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक फैन को पावर दे दी है। अब इस फैन के सामने गाइस मैं लावा डालने वाला हूँ जिससे कि गरम गरम भाप निकलेगी, और ये गरम गरम भाप किसी भी तरह के आयरन को, इनगट को, मतलब रॉ मटेरियल को पिघलाने में मदद करेगी। और ये बहुत तगड़ा फर्नेस होता है गाइस एक तरह का, मतलब ये आपका फूड भी कुक कर देता है बहुत जल्दी, मतलब पूरे स्टैक का स्टैक कुक कर देगा। ना इसमें कोई कोल लगता, ना इसमें कोई एनर्जी लगती, बिल्कुल इन्फिनाइट एकदम फ्री का माल है गाइस ये। और ये मेरा फेवरेट फर्नेस है गाइस create मोड का, मतलब मैं नॉर्मल फर्नेस यूज ही नहीं करता जब भी, भी minecraft खेलता हूँ मॉडेड वाली। तो अब गाइस मेरे को यहाँ पे एक ऑटोमेटिक फार्मिंग भी बनानी पड़ेगी, यानी कि ऑटोमेटिक फार्म बनाना पड़ेगा जहाँ पे वीट वगैरह कैरेट वगैरह मैं सब कुछ उगाने वाला हूँ। तो यहाँ पे भाई मेरे ऊपर ज़ॉम्बी अपोकैलिप्स भी आ गया था, और ये आ जाता है भाई मॉडेड में, बहुत नॉर्मल सा होता है ये। बट गाइस मैं यहाँ पे हार्डकोर मोड में हूँ और इतना टफ मोड पैक को खेलने जा रहा हूँ गाइस। जल्दी से लाइक कर देना क्योंकि बहुत मुश्किल होने वाला है मेरे लिए, मेरे को जरा सा भी रिस्क नहीं लेना। और इसमें ऐसे ऐसे मॉब्स होते हैं जो आपको एक हिट में मार देंगे। अब गाइस देखो मैंने यहाँ पे थोड़ा बहुत वीट से फ्लावर बना लिया है, यानी कि आटा। अभी आटे को मैं पानी के सामने डालूंगा ना तो इस पे थोड़ा बहुत पानी लगेगा और ये डो बन जाएगा। और ये डो बनने के बाद मैं इसका स्लाइम बॉल बना सकता हूँ। जैसे आप लोग देखते होंगे ना आजकल चल रहा है भाई, लोग बाग सेविंग क्रीम से स्लाइम बना लेते हैं और कॉर्न स्टार्च वगैरह से भी स्लाइम बना लेते हैं। ऐसे ही मैं आटे से स्लाइम बना रहा हूँ इसमें। और स्लाइम बॉल मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसमें एक ग्लू बनता है, यानी कि एक तरह का पावरफुल ग्लू बनेगा जिससे कि मैं सामानों को आपस में जोड़ पाऊंगा और अपना फार्म बना पाऊंगा। तो चलो भाई जोन सी चीज मैंने जहां से उठाई थी उसको वापस वहीं रख देते हैं और इस डो से स्लाइम बॉल बना लेते हैं। और पेड़ों से थोड़े बहुत संतरे वंतरे जो भी मिल रहे हैं खाने के लिए खा लेता हूँ भाई, क्योंकि मेरे पास अभी खाने का कोई जुगाड़ नहीं है। इवन मैंने इस विलेज को भी नहीं लूटा है। तो यहाँ पे मैं कुछ कलर वलर मिलाऊंगा डो के अंदर और अपना स्लाइम बॉल बन के रेडी है भाई। और इससे एक फेविकॉल बनाऊंगा मैं, और इस फेविकॉल से मैं अपने फार्म के अंदर जितने भी चेस्टे वगैरह है सब चीजें उनको जोड़ करके पूरा एक फार्मिंग बना दूंगा जो कि ऑटोमेटिक फार्मिंग होगी और ये अपने आप ही चलेगी भाई, जिसको मैं नीचे विंडमिल लगा दिया है मैंने इसके नीचे। अब ये विंडमिल से चलेगी नीचे और जितनी भी मैं चीज़ें यहाँ पे उगाऊंगा ना वो सब चीज़ें अपने आप ही हार्वेस्ट होती रहेंगी और चेस्ट में जाती रहेगी। तो मतलब ये एक तरह का ऑटोमेटिक हो गया। मुझे यहाँ पे आके कोई वीट वीट नहीं उगाना, बस एक ही बार उगाना है जो उगाना है, फिर ये अपने आप ही उगाएगी और अपने आप ही उसको हार्वेस्ट करेगी और अपने आप ही चेस्ट में डिपॉजिट कर देगी। तो ये एक तरह का ऑटोमेटिक हो गया है सब कुछ। सो फिलहाल मेरा ऑटोमेटिक फार्म बन के रेडी है भाई। ये देखो यहाँ पे मैं सीड्स वगैरह डाल देता हूँ, क्योंकि मुझे कुछ भी सीड्स वगैरह चाहिए होंगे तो मैं यहीं से उठाऊंगा और यहीं के यहीं प्लांट कर दूंगा। तो ये देखो यहाँ पे मैंने एक एक्स्ट्रा चेस्ट भी लगा दिया जहाँ पे मैं अपने फ्लावर वगैरह और डाई वगैरह सीड्स वगैरह रखूंगा भाई। तो अभी सो जाते हैं। अब नेक्स्ट डे मैं बनाने वाला हूँ विंडमिल, और यही वो विंडमिल है जिससे मैं एक्स्ट्रा पावर लूंगा, क्योंकि जो विंडमिल है ना वो मेरे पास इन्फानाइट एनर्जी देगी, मतलब इसमें मुझे कोई रिसोर्सेस नहीं डालना और इसको बनाना भी बहुत आसान है। और मेरे पास अब रिसोर्सेस हो चुके हैं तो मैं ये बना लेता हूँ। प्लस मैंने थोड़े बहुत केबल भी बना लिए, क्योंकि इन विंडमिल्स को एक दूसरे से जोड़ने के लिए मुझे केबल्स चाहिए होंगे ताकि मैं सबकी पावर को इकट्ठा करके एक जगह पे ट्रांसफर कर सकूं। और यहाँ पे वॉन्डरिंग ट्रेडर भी आ गया भाई, जिसके पास मेरी फेवरेट स्वॉर्ड है गाइस। और मुझे पता था भाई यहाँ पे जितने भी ट्रेडर आएंगे वो बढ़िया चीज कुछ ना कुछ लेकर के आएंगे, तो मैंने पहले ही इस चीज का जुगाड़ करके रखा था। प्लस गाइस मैंने एक क्रशर और एक इनरिचमेंट चैम्बर भी बना लिया, जिससे कि मैं सामान को डबल करने वाला हूँ, यानी कि रॉ मटेरियल को पीस करके उनको डबल ट्रिपल करूंगा। तो यहाँ पे भाई मेरा विंडमिल लग गया, अब इनको पावर दे देता हूँ। प्लस मैं कोल जनरेटर की पावर को भी यूटिलाइज करूंगा गाइस, पीछे से इसको भी दे देता हूं मैं, ताकि इनकी सबकी पावर एक साथ मिल करके बढ़िया पावर बनाए। और यहाँ पे देखो मैंने जुगाड़ किया हुआ था भाई, मैं ये स्टिक बेचने वाला हूँ इसको। मैं, मैंने इसकी फार्मर के जॉब हटा करके इसको फ्लैचर बना दिया, और अब फ्लैचर देखो कितनी बढ़िया डील देगा मुझे, मतलब फ्री के एमरल्ड मिलेंगे। और मुझे थोड़े बहुत एमरल्ड मिलने के बाद भाई वो आउट ऑफ स्टॉक हो गया था, तो मैं दूसरे विलेजर्स के पास चला गया, क्योंकि अब मेरे को दूसरे विलेजर से एमरल्ड कमाने थे। और जब मेरे पास इनफ एमरल्ड हो गई तो अब बारी है गाइस वो स्वॉर्ड खरीदने की। हाँ मैं समझ सकता हूँ भाई वो स्वॉर्ड थोड़ी ज्यादा महंगी है, क्योंकि उसके लिए मेरे दो डायमंड भी यूज हो रहे हैं, प्लस फोर्टी फाइव एमरल्ड भी यूज हो रहे हैं। लेकिन एक चीज देखो गाइस, उसके अंदर जो इंचेंटमेंट है ना वो मेरे को जल्दी से नहीं मिलने वाले, क्योंकि वो मैक्स इंचेंटमेंट है। तो ये खरीद लेता हूं मैं तलवार, और ये तलवार खरीदने के बाद बहुत ही ज्यादा खुश होगा इसमें, क्योंकि ये बहुत ओपी स्वॉर्ड है जो मेरे को सर्वाइवल करने में मदद करेगी। तो भाई तलवार मैंने खरीद ली है, अब बारी आ गई है घर बनाने की, क्योंकि मैं अब उस छोटे से दो बाय दो के घर में नहीं रह सकता। तो मैंने रिसोर्सेस यहाँ पे इकट्ठे कर लिए हैं, तो अब बनाना शुरू करते हैं गाइस घर। और घर को मैं ज्यादा कुछ अलग थलग नहीं बनाने वाला, एक सिंपल सा घर बनाने वाला हूँ जो कि नाइन बाई नाइन का होगा। नाइन बाई नाइन का मैं इसलिए बना रहा हूँ गाइस क्योंकि उसमें ना डोर लगाना और फर्श बनाना, उसके ऊपर बिल्डिंग बनाना थोड़ा आसान होता है, मतलब एक मेजरमेंट मिल जाता है, इसलिए मैं नाइन बाई नाइन का घर ही ज्यादातर बनाता हूँ। जो फुल अट्रैक्शन वाली चीज होगी वो होगी इसका इंटीरियर, क्योंकि इंटीरियर में मेरे को बनाने में ना बहुत ज्यादा मजा आता है। मैं बहुत ही डेकोरेटिव इंटीरियर बनाता हूँ, मुझे सारे के सारी टेबल्स फिट करनी होती है, मशीनें लगानी होती है, तो ये बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो भाई अब मैं इसका इंटीरियर कुछ ऐसा डिजाइन करने वाला हूँ, टेबल्स वगैरह और जितनी भी मशीनें वगैरह वो बहुत ही सही तरीके से फिट हो जाएगी। और मैं इसकी विंडो के लिए ना क्लियर ग्लास का यूज कर रहा हूँ, प्लस मैंने एक स्लाइडिंग डोर का यूज किया है इसमें अंदर बाहर जाने के लिए। मैंने थोड़े बहुत लालटेन भी लगा दिए हैं और अभी इसकी छत बनानी रहती है। और छत में गाइस मैं फ्लोर भी बनाऊंगा जिसमें कि मैं mysticalagreecluture के बहुत सारे पेड़ पौधे लगाऊंगा जो कि ऑटोमेटिक फार्मिंग देंगे मुझे करके। और अभी ये कैसे होगा आप लोग देखते जाओ, बहुत इंटरेस्टिंग है। सो घर बन के मेरा पूरा तैयार हो चुका है। इंटीरियर में मैंने थोड़ा बहुत सेटअप किया है गाइज, और अभी कुछ टेबल वेबल नहीं लगाया क्योंकि मैंने सामान शिफ्ट नहीं किया है। और हाँ गाइज, यहाँ पे जो मैंने खाली जगह छोड़ी है ना नीचे, यहाँ पे मैं एक एलिवेटर लगाने वाला हूँ जो कि एंडरपर्ल और वूल से बहुत इजीली बन जाता है। तो ये देखो गाइस, ये है मेरा पहला फ्लोर जहां पे मैं बहुत सारे फ्लावर पॉट लगाने वाला हूं mysticalagreecluture के, जो कि ऑटोमेटिक फार्मिंग होगी एक तरह से हर चीज की, आयरन की, डायमंड की, नेदरराइट की, ऑल the modem की, सब चीज की फार्मिंग करने वाला हूं गाइस मैं। और इसको पाइप से जोड़ करके मैं सब ऑटोमेटिक करने वाला हूं। और यहाँ पे मैंने छत पे विंडमिल लगा दी है क्योंकि यहाँ पे मेरा ऑटोमेटिक स्टोरेज सिस्टम होगा जिसके लिए पावर चाहिए होती है। तो जो विंडमिल है वो इन्फिनाइट एनर्जी देगी मेरी स्टोरेज सिस्टम को, और मेरा स्टोरेज सिस्टम कभी भी बंद नहीं होगा क्योंकि मैंने अभी कोई बड़ा रिएक्टर वगैरह नहीं बनाया है जिससे कि मैं बिजली बना सकूं। फिलहाल के लिए तो यही है भाई। तो अब मैं अपने स्टोरेज पे काम करूंगा। रिसोर्सेस मेरे पास थोड़े बहुत कम है, थोड़े बहुत माइनिंग करनी पड़ेगी मुझे। अभी मैं जो स्टोरेज बनाने वाला हूँ रिफाइंड स्टोरेज, इसके लिए मुझे बहुत सारा सिलिका पर्ल लगने वाला है। और सिलिका पर्ल बनता है नेदर क्वार्ट्ज को पका करके फर्नेस में, तो मेरे को बहुत सारा नेदर क्वार्ट्ज चाहिए होगा। तो मुझे जाना पड़ेगा अब नेदर में, जिसके लिए मुझे एक डायमंड की पिकेक्स बनानी पड़ेगी भाई, मेरे बचे हुए डायमंड का यूज करना पड़ेगा मुझे। तो यहाँ पे एक पिकेक्स बना करके भाई मैं herobrine का जो अल्टर है उसको ही तोड़ लेता हूँ, क्योंकि herobrine भाई इस गेम में मेरे साथ पूरे टाइम मेरे साथ ही रहने वाला है, कहीं पर भी आ जाएगा वो हेल्प करने या फिर मुझे मारने, पता नहीं भाई अभी तक नहीं पता चला मुझे वो मेरा दोस्त है कि कौन है। फिलहाल मैंने herobrine का अल्टर निकाल लिया है और यहाँ पे बना लिया है नेदर पोर्टल। अब चलते हैं नेदर में और वहां से लेकर के आते हैं बहुत सारा नेदर क्वार्ट्ज, जिससे बनाऊंगा मैं सिलिका पर्ल और उससे बनेगा मेरा रिफाइंड स्टोरेज। गाइस ये नॉर्मल नेदर नहीं है, बहुत ही ज्यादा डिफरेंट नेदर है। और यहाँ पे मुझे अपने पोर्टल के नीचे एक स्पॉनर मिल गया जो कि पिगलन का स्पॉनर था। भाई मैं इसका एक बहुत अच्छा फार्म भी बना सकता हूँ, बट अभी मुझे इस फार्म की जरूरत नहीं है। मैं डबल जंप मार मार के बंदर की तरह भाई नेदर क्वार्ट्ज निकाले जा रहा था। यहाँ पे खतरा तो बहुत है गाइस, तो जितने भी नेदर क्वार्ट्ज मेरे को मिल रहे हैं ना, यहाँ से लेकर के भाई घर पे टीपी मारने वाला हूँ, क्योंकि भाई अचानक से मेरे बॉडी पे आग लग गई और वो बुझ ही नहीं रही थी। सामने ब्लेज भी थे, तो मैंने सोचा टीपी मार के सीधा घर पे निकला जाए, बाद में नेदर क्वार्ट्ज निकालेंगे। फिलहाल मेरे को इतने नेदर क्वार्ट्ज मिल गए कि मैं स्टोरेज बना सकूं। अब मैं नए घर में आ चुका था तो क्यों ना गृह प्रवेश किया जाए। तो मैंने अपने नए घर में टीपी सेटअप किया और यहाँ पे स्टोरेज सिस्टम लगाना शुरू किया। केबल मैंने ऑलरेडी सेटअप करके रखा हुआ था। अब लगेगा कंट्रोलर, उसके ऊपर लगेगा क्राफ्टिंग ग्रिड, फिर लगेगा डिस्क ड्राइव, और डिस्क ड्राइव के अंदर डलेंगे डिस्क कि मुझे कितना स्टोरेज चाहिए। जैसे कंप्यूटर में होता है ना आपका स्टोरेज सिस्टम, ऐसी गाइस इसमें भी स्टोरेज सिस्टम होता है। और वो स्टोरेज सिस्टम मैंने एक बना लिया था सिक्सटी फोर के का, और भाई इसको बनाने में थोड़ा सा टाइम तो लग गया जो कि मैंने स्किप कर दिया, क्योंकि मैं यहाँ पे क्राफ्टिंग जो है गाइस वो स्किप करने वाला हूँ, उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता है। और ये वीडियो अगर मैं क्राफ्टिंग वगैरह स्किप नहीं करूंगा तो पता नहीं गाइस तीन या चार घंटे की वीडियो बन जाएगी, क्योंकि मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो ऑलरेडी तेरह चौदह घंटे की हो चुकी है। उसमें से भाई बहुत ज्यादा कंप्रेस करके पार्ट बनाना पड़ेगा मेरे को। तो चलो गाइस देखते हैं कौन कौन ये वीडियो को पूरी देखेगा। जिसने भी ये वीडियो पूरी देख ली ना उसको पूरा मॉडेड minecraft समझ में आ जाएगा। और इसमें बहुत सारा एडवेंचर है जो कि मैं करने वाला हूं। और भाई साहब जो फार्म बनाने वाला हूं ना मैं अभी, वो तो बहुत ही ज्यादा इपिक होने वाला है, बहुत गेम ब्रेकिंग फार्म होने वाले हैं।
मतलब सब चीज इन्फिनाइट अनलिमिटेड मिलेगी मुझे। मैंने अपने स्टोरेज सिस्टम का एक रिमोट भी बनाया था जो कि मेरी इन्वेंट्री से एक्सेस कर सकता था मैं अपने पूरे स्टोरेज सिस्टम को। तो मैंने सोचा भाई क्यों ना अपने सारे सामान को अब ट्रांसफर कर लिया जाए अपने ओरिजिनल स्टोरेज सिस्टम में अपने नए घर के। और हाँ, ये जो मैं ट्रांसमीटर यूज कर रहा था ना, यानी कि मेरा जो रिमोट है स्टोरेज एक्सेस करने का, इसका कुछ लिमिट भी है। ये पंद्रह सोलह ब्लॉक तक ही काम करता है गाइस। अगर मेरे को इसको इन्फिनाइट रेंज तक बढ़ाना है तो उसके लिए मेरे को इसमें बहुत सारे अपग्रेड डालने पड़ेंगे जो कि बहुत महंगे बनते हैं, और ये आगे जाके मैं शायद बना भी लूंगा। और यहाँ देखो गाइस, नए घर पे भी कब्जा कर लिया इसने। भाई पुराने घर को भी नहीं छोड़ रहा था दो बाय दो को, और यहाँ पे भी आ गया है कब्जा करने के लिए। मुझे इसको सबक सिखाना पड़ेगा। चलो इसको बाद में देखेंगे। रात होते के साथ ही मैं निकलेगा इस एडवेंचर पे, क्योंकि मेरे को बहुत सारे बॉसेस को मारना था, क्योंकि इसमें अननोन बॉस स्पॉन होते हैं रात को कहीं पर भी रैंडमली। तो उनको मार करके भाई आर्मर का या फिर टूल्स का कोई भी एक पार्ट मिलता है और वो बहुत ही ज्यादा ओपी होता है। और मेरे पास अभी आर्मर नहीं था तो मेरे को उसकी बहुत ज्यादा जरूरत थी। बट गाइस बॉस तो मिले नहीं मुझे, विलेज वगैरह मिले जहाँ पे मैंने थोड़ी बहुत लूट वगैरह लूटी, कुछ ज्यादा काम की चीज नहीं मिली। हे बेल वगैरह एनविल वगैरह मिल गया मुझे। थोड़ी दूर जाकर के मैंने एक विंडमिल देखी जहां पे बहुत तगड़ी लूट थी भाई। मैं उसको पूरा नहीं लूट पाया क्योंकि वहां पे खतरा भी बहुत था और मेरे पास आर्मर नहीं था जो कि मैं वहां के विलेजर से फाइट ले सकूं। वहां से निकलने के बाद माइनिंग करते हुए गाइस मेरे को एक बहुत तगड़ी चीज मिली जो कि थी एंशिएंट सिटी। और सोने पे सुहागा ये बात हो गई गाइस, मेरे को वहां पे ऑल the मोडियम भी मिल गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं इसको माइन नहीं कर सकता था क्योंकि इसको माइन करने के लिए नेदरराइट की पिकेक्स चाहिए या फिर रिफाइंड ऑब्सीडियन की पिकेक्स चाहिए। तो चलो भाई मैंने यहाँ पे वे पॉइंट लगा दिया। अब चलते सीधा घर की तरफ, और घर पे जाने के लिए मैं टीपी का यूज करूंगा। अब बना लेते हैं रिफाइंड ऑब्सीडियन की पिकेक्स, जिसको बनाने के लिए सारे के सारी मशीनें तो मैंने लगा रखी हैं, बस उसको बनाना है। रिफाइंड ऑब्सीडियन तो मैंने बना लिया गाइस। तो मैंने सोचा भाई साथ के साथ अब मेरे पास सामान हो ही गया है तो मैं एक डिजिटल माइनर भी बना लेता हूं जो कि ऑटोमेटिक माइन करेगा, यानी कि एंशिएंट डेब्रिस वगैरह को निकाल लेगा। सिर्फ उसमें मुझे कमांड डालनी होगी और मुझे बहुत सारा पावर चाहिए होगा। तो चलो अभी रिफाइंड ऑब्सीडियन की डस्ट बन के तैयार है, अब उसका इनगट बना लेते हैं। और इनगट के बाद सीधा मैं पिकेक्स बनाऊंगा और माइन करके लाएंगे ऑल the मोडियम। और एक बार ऑल the मोडियम मैं लेकर के आ गया ना तो गाइस उसको रिफाइंड करने के बाद, मतलब उसके रो से इनगट बनाने के बाद मुझे नगेट बनाने होंगे, और नगेट से एक पोर्टल बनता है जिसको बोलते हैं माइनिंग डायमेंशन। मैंने अपने लिए एक बैकपैक भी बना लिया है भाई, जिसका स्लॉट मैं बढ़ाने वाला हूं, यानी कि उसको अपडेट भी करने वाला हूं। आयरन में, गोल्ड में, डायमंड तक तो नहीं कर पाऊंगा। और इसके अंदर कुछ अपग्रेड भी लगा लूंगा जो कि ऑटो पिकअप यानी कि मैग्नेट का काम करेगा, और मुझे फीडिंग यानी कि मुझे फूड भी खिलाएगा। फिलहाल मैंने पिकेक्स बना लिया भाई रिफाइंड ऑब्सीडियन की, और ये पिकेक्स नेदरराइट के बराबर है या उससे ऊंची ही लगा लो। थोड़ा माइनिंग डायमेंशन की बात करते हैं, और अगर मैं वहां पे पहुंच पाया ना सक्सेसफुली तो गाइस मुझे कहीं पर भी माइन करने जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहां पे हर तरह का माइन मिलता है, मतलब वहां पे मैं हर तरह की माइनिंग कर सकता हूँ, डायमंड की, रेडस्टोन की, आयरन की, लैपिस की, नेदरराइट की। अगर आप डायमंड को और एंशिएंट डेब्रिस को ही सबसे ज्यादा रेयर मटेरियल समझते हो ना तो आप गलत हो। इसमें ऑल the मोडियम, वाइब्रेनियम, अनऑब्टेनियम ये बहुत ज्यादा रेयर है, और एक मटेरियल और है बहुत ज्यादा रेयर जिसको बोलते हैं piglich हार्ट। तो भाई ये क्या चीजें हैं, देखते जाओ, बहुत ही ज्यादा डिफरेंट एडवेंचर होने वाला है ये। फिलहाल मैं एक ऑल the मोडियम माइन करके लेके आ गया था भाई, और मैं बाकी का माइन नहीं करूंगा क्योंकि इसको सिल्क टच से निकाल करके या फिर फॉर्चून से निकालेंगे ना तो ये बहुत ज्यादा मिलते हैं डायमंड की तरह, तो इसलिए भाई ये इतने ज्यादा रेयर होते तो मैंने एक से ज्यादा नहीं लिए, क्योंकि मैं एक को माइन करके उसको डबल करके इनरिचमेंट चैम्बर से और इसका एक डायमेंशन ओपन करने वाला हूं। यानी कि सबसे पहले मैं अपने लिए रास्ता बनाऊंगा माइनिंग करने का इसको, क्योंकि भाई ये बहुत ज्यादा रेयरली मिलता है और मिलता है तो सिर्फ एंशिएंट सिटी में ही मिलता है और कहीं नहीं मिलेगा ये आपको ये वाला। और तो गाइस मैं घर आ चुका हूं और मुझे पता चला इसमें बहुत सारे क्वेस्ट भी है जो कि आपको लेवल वन से ही स्टार्ट करने होंगे सब चीजें, तभी आपको वो कंप्लीट होंगे। और यहाँ पे मेरे को ऑल the मोडियम मिल चुका था, तो यहाँ पे मेरे को क्वेस्ट में भी एक और ऑल the मोडियम मिल गया, यानी कि अब मेरे पास दो हो गए हैं और मैं दो का चार भी बना सकता हूँ इनरिचमेंट चैम्बर से। तो भाई अब तो मेरे पास थोड़े बहुत इतने ज्यादा ऑल the मोडियम हो चुके हैं कि मैं अपना पोर्टल इजीली फेयरलेस बना सकता हूँ, मेरे को कोई चिंता नहीं है। अब मेरे को थोड़ा सा दिमाग से चलना पड़ेगा कि मेरे को माइनिंग डायमेंशन में क्या चीज ऐसी बना के लेके जानी चाहिए कि मैं वहां पे बहुत सारा ऑल the मोडियम माइन कर सकूं और एंशिएंट डेब्रिज को भी ढूंढ सकूं, क्योंकि आने वाली चीजें के लिए मुझे इन्हीं चीजों की जरूरत पड़ेगी, नेदरराइट की और ऑल the मोडियम की, तभी मैं वाइब्रेनियम और अनऑब्टेनियम को ढूंढ सकता हूं। और जो बॉस पोर्टल है उसको भी ओपन कर सकता हूं जहां पे piglich हर्ट मिलता है, जो कि इस गेम के सबसे टफ डायमेंशन होने वाले, जहां पे बहुत तगड़े तगड़े बॉस होंगे जिनका हेल्थ चार हजार से लेकर के बहुत ज्यादा ज्यादा होता है। और एक ऑल the मोडियम के और को मैंने क्वेस्ट से मिले पेडेस्टल पे लगा दिया एज ए ट्रॉफी, क्योंकि भाई ये बहुत ज्यादा कीमती है। तो अब मुझे बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही थी फार्मिंग करने में, तो अब मैं सोच रहा था कि मैं अपनी फार्मिंग को ऑटोमेटिक बना दूं। वैसे मैंने तो एक डिजिटल माइनर बना लिया था जिसकी मदद से मैं बहुत सारी माइनिंग कर सकता था, बट मुझे अपनी सारी की सारी माइनिंग ऐसे चाहिए बिल्कुल एकदम अपने स्टोरेज के अंदर, मतलब मुझे बाहर कुछ भी करने ना जाना पड़े, सारी की सारी जितनी भी माइनिंग है, जितने भी रिसोर्सेस है वो सब मेरे स्टोरेज में आ जाए। और इस सब के लिए मैं एक चीज का सहारा ले सकता था, यानी कि mysticalagreecluture. तो गाइस अब मुझे प्रो लेवल की फार्मर बनना पड़ेगा और उस लेवल का फार्मर बनने के लिए मैं यूज करने वाला हूं बुटानिया पोर्ट हॉपर, जो कि इस तरीके से बनता है टेराकोटा से। और मुझे चाहिए होंगे बहुत सारे इन्फेरियम एसेंस। हर एक एसेंस को एक ऊपर के लेवल पे लेकर के जाऊंगा और इस ऊपर के लेवल पे लेके जाने के लिए मुझे चाहिए होगा एक जैम। एंड गाइस काफी टाइम हो गया अभी तक कोई ट्रेडर्स भी नहीं आया है, क्योंकि गाइस मेरे को एक अच्छी तलवार तो मिल गई है बट एक अच्छी पिकेक्स नहीं मिली है। और ट्रेडर ही एकमात्र ऐसा बंदा जो मुझे एक फुल अच्छे लेवल की पिकेक्स दे सकता है। तो जब तक कोई वॉन्डरिंग ट्रेडर आता है भाई मेरे लिए एक अच्छी सी डील लेकर के पिकेक्स की, तब तक मैंने यहाँ पर अपनी फैक्ट्रीज को थोड़ा बहुत अपग्रेड कर लिया है। जैसे मैंने यहाँ पे इन्फ्यूजर फैक्ट्री को भी थोड़ा बहुत अपग्रेड कर दिया है, यानी कि इस इसको एकदम मैक्स लेवल पे अपग्रेड कर दिया है। और अब ये देखो भाई कितना जल्दी फास्ट बनाती है सभी की सभी चीजें, देख रहे हो गाइस, ये बहुत ही सही चीज है भाई। मुझे जल्दी ही कुछ ना कुछ सॉल्यूशन देखना होगा एनर्जी का, वरना भाई मैं माइनिंग नहीं कर पाऊंगा। तो चलो भाई अब मुझे यहाँ पर एक कदम आगे और निकलना है, तो मुझे अब यहाँ पे बनाना होगा एक प्लास्टिक बनाने की फैक्ट्री। और भाई ये फैक्ट्री बनानी बहुत ज्यादा जरूरी है, प्लास्टिक बनाने वाली फैक्ट्री, क्योंकि आने वाला सामान अब हमारा प्लास्टिक से ही बनेगा। और देखा जाए तो गाइस अब बारी आने वाली है हमारे ऑटोमेटिक mob farm की भी, जो कि बहुत ही ज्यादा अल्टीमेट और एक्सट्रीम लेवल पे बनने वाला है। ओके गाइस, तो भाई यहाँ पे हमारी लेटेक्स प्रोसेस यूनिट बन के तैयार हो चुका है, यानी कि रबड़ बनाने का। और रबड़ से बनेगी गाइस प्लास्टिक। रबड़ को जब ड्राई करते हैं तो प्लास्टिक बन जाता है। बट अभी गाइस मैंने यहाँ पे ऑटोमेटिक ब्लॉक प्लेसर तो लगा दिए हैं, बट इसमें कोई ब्लॉक नहीं रखा है, यानी कि मुझे चाहिए होगा भाई एक लकड़ी। तो चलो फटाफट से ये लोग वहां पे रख देता हूँ। एक स्टैक यहाँ पे देखो, इसने ब्लॉक प्लेस करना शुरू भी कर दिया है, और एक यहाँ पे तो इसने भी कर दिया है। अब गाइस यहाँ पे मैं तो मैंने ब्लॉक प्लेस कर दिया है। अब ये यहाँ पे काम करेंगे, मतलब ये लेटेक्स खींचेगा इस पेड़ से और वो लेटेक्स ये पाइप के थ्रू सारा का सारा इसके अंदर पहुंचाएगा, यानी कि यहाँ पे ये देखो अब यहाँ पे रबड़ बननी शुरू भी हो गई है। जब ये बहुत सारी रबड़ बन जाएगी तो इस नाइन रबड़ से, मतलब इस नौ रबड़ से एक ड्राई रबड़ बनेगा बड़े वाला, और बड़े वाले ड्राई रबड़ को जब मैं पकाऊंगा किसी भी फर्नेस में तो वो बन जाएगा प्लास्टिक। और प्लास्टिक से गाइस बहुत सारी चीजें बनेंगी हमारी, जैसे कि मॉब फैक्ट्री वगैरह, इंचेंटमेंट फैक्ट्री वगैरह। मुझे पावर का सोर्स भी जल्दी बनाना होगा गाइस, जहां पे मुझे एक अच्छी सी अनलिमिटेड पावर मिल सके। हम ट्रेडर का इंतजार करते हैं, तब तक मैं अपने बुटानिया होपर पोर्ट को तो सेटअप कर ही सकता हूँ। तो यहाँ पे गाइस मुझे इस तरीके से बुटानिया पोर्ट लगाने होंगे। अब बस इनके अंदर फार्म लैंड लगाना है मुझे, और जिस भी चीज की खेती करनी है उसका सीड लगाना है। तो यहाँ पे भाई मैंने पूरा का पूरा एक सेटअप बना के रखा हुआ था अपने घर के ऊपर। ये इंफीरियम एसेंस बनाने से टायर वन का फार्म लैंड बन जाएगा, बट मुझे एंड तक जाना है, यानी कि टायर सिक्स तक का बनाना है। और टायर सिक्स तक का बनाने के लिए आप लोगों को पता भाई क्या लगने वाला है। ये देखो गाइस, टायर सिक्स के लिए लगने वाला है इंसेनियम एसेंस, और जिसको बनाने के लिए गाइस बहुत सारी चीजें लगने वाली है। लिटरली गाइस ये बहुत ज्यादा टफ होने वाला है, बट चलो फिलहाल मैं लेवल वन के तो लगा ही देता हूँ, जिससे कि मुझसे मुझे थोड़ा बहुत प्रोडक्शन तो मिल ही जाएगा। वैसे गाइस मैं ज़्यादा में नहीं लगाता, मैं थोड़े में ही लगा देता हूँ, एटलीस्ट टेस्ट तो हो जाएगा कि भैया किस तरीके का काम कर रहा है। और किसी भी तरह का सीड बनाने के लिए मुझे इसमें एक पेडिस्टल बनाना पड़ेगा। तो ये रहा गाइस, ये एक मेरे को अल्टर बनाना पड़ेगा। सिक्स अल्टर मुझे ये वाले बनाने पड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। जैसे मैं बीच वाला अल्टर प्लेस करूंगा ना तो मुझे बता देगा कि कहाँ पे कितने अल्टर प्लेस करने पड़ेंगे। तो फिलहाल मुझे लगता है गाइस छह से ज्यादा लगने वाले हैं भाई, आठ लगेंगे, मुझे दो और बना के लाने पड़ेंगे। तो अब मुझे किसी भी तरह का सीड बनाने के लिए गाइस इस अल्टर की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो चलो किसी तरह का सीड बना के देखते हैं। आयरन का सीड हम इस तरीके से बना सकते हैं, और इन सीड का भी टायर होता है क्या? तो चलो गाइस सिंपल, सबसे पहले तो भाई हमें एक सीड बनाना होगा, जो कि हम मतलब इस तरीके से बना लेंगे। अब जैसे कि हमें इसको आयरन का सीड में कन्वर्ट करना है तो हमें अल्टर पे जाके इस तरीके से बनाना पड़ेगा। तो अभी मुझे बनाना है भाई सीड, और सीड बनाने के लिए सबसे पहले मेरे को सीड बीच में डालना पड़ेगा। यहाँ पे एक बटन लगाना पड़ेगा और यहाँ पे वन बाय वन मुझे इस तरीके से रखना पड़ेगा इस सामान को। अब बनाते हैं आयरन का सीड।
शायद गाइस हम आयरन का सीड को सिर्फ सिर्फ थर्ड लेवल तक ही बना सकते हैं। ओके गाइस फिर से एक वॉन्डरिंग ट्रेडर आया है। I hope इस बार अपनी किस्मत खुल जाए। बट यहाँ पे सीड भी बना लेते हैं हम फटाफट। तो ये हमारा आयरन का सीड तैयार है भाई। बस देखते हैं भाई ये हमें एक अच्छी सी पिकैक्स दे दे। बट उससे पहले हम अपना सीड लगा देते हैं यहाँ पे। शायद से मुझे फार्म लैंड को भी अपग्रेड करना पड़ेगा। ओके अब मुझे फार्म लैंड को भी लेवल थ्री तक में लेके जाना पड़ेगा, वरना तो ये नहीं हो पाएगा भाई। तो यहाँ पे लग गया भाई लेवल सिक्स का फार्म लैंड और ये लग गया आयरन का सीड। अब गाइज यहाँ पे ये उगना शुरू होगा और फटाफट से बनना शुरू होगा। ओके गाइज ये अभी भी कुछ भी नहीं अच्छी चीज़ लेके आया है भाई, बिल्कुल बकवास डील लेके आया है जो कि मेरे को नहीं चाहिए भाई। चलो गाइस फटाफट से अपना mob farm बनाना शुरू करते हैं। और जल्दी जल्दी mob farm बनाने के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ एक वॉन्ड, बहुत ज़्यादा मदद करेगी बिल्ड करने में। एंड गाइस एक और ट्रेडर आया है भाई, I hope कि इस बार बढ़िया चीज़ लेके आया वो हमारे लिए। मुझे आवाज़ तो आई है ट्रेडर की, ये रहा। ओके गाइस इसने अभी भी कोई अच्छी लूट नहीं लेके आया भाई, यार क्या करूं मैं, मारना पड़ेगा इसको गाइस। इस वाले मोड पैक में गाइस मैं पता नहीं कितने सारे ट्रेडर का मर्डर करूंगा। और गाइस ये जो ग्लास मैं यूज़ कर रहा हूँ ना, ये बहुत ही पावरफुल ग्लास है। गाइस हमारा mob farm बन के बिल्कुल तैयार है भाई। बस इसके अंदर अब हमें लगाने होंगे स्पॉनर, और स्पॉनर लगाने के लिए मुझे चाहिए होगी सिल्क टच, क्योंकि सिल्क टच तो भाई मेरे पास अब है नहीं। तो मैंने एक जुगाड़ किया, मैंने एक सौ मील बनाई और इसके अंदर लॉक को रखा, और इससे मुझे मिलता है भाई सौ डस्ट। और ये सौ जो सौ डस्ट होता है ना, इससे मैं बना सकता हूँ कार्डबोर्ड बॉक्स। ये देखो गाइस इस तरीके से ये जो कार्डबोर्ड बॉक्स है ना, हम इससे किसी भी तरह का ब्लॉक्स या स्पॉनर्स को उठा सकते हैं, जो कि मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। और स्पॉनर उठाने के लिए मुझे जाना पड़ेगा एक डंजन में। ये जो सामने आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, ये किसी तरह का नॉर्मल स्ट्रक्चर नहीं है, ये एक तरह का डंजन है जो कि नीचे की साइड है। तो चलो भाई अब इस डंजन में से फटाफट से स्पॉनर निकाल के लाते हैं, और मेरे काम का कोई अच्छा सा स्पॉनर मिल गया तो गाइस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बात होएगी। जैसे कि विदर स्कल का मुझे कोई स्पॉनर मिल जाए। ओके गाइस तो सामने मेरे को दिख गया है एक स्पॉनर, तो मैं सीधा जाता के साथ ही यहाँ पे एक टॉर्च स्पैम कर दूंगा। तो ये एक तरह का ज़ॉम्बी का स्पॉनर है। तो ये वाला स्पॉनर गाइस अपन यहाँ से उठा लेते हैं इस तरीके से। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो देखो स्पॉनर मेरे पास आ चुका है। ओके गाइस तो मुझे यहाँ पे एक विदर स्कल का स्पॉनर मिल गया है भाई।
ओके गाइस, तो भाई मैंने स्पॉनर कैप्चर कर लिया है और ये मिल गया मुझे स्पॉनर, नाइस। चलो गाइस ये फटाफट लूट ले लेते हैं यहाँ से और यहाँ से पहले फुर्सत में निकलते हैं भाई। तो पावर बढ़ाने के लिए भाई पहले मेरे को ये स्पॉनर्स यहाँ पे लगाने पड़ेंगे और इनके आसपास गाइस मुझे टॉर्च लगानी पड़ेगी ताकि ये भाई स्पॉन ना हो जाए यहाँ पे। तो भाई मुझे इनकी एफिशिएंसी बढ़ानी होगी और इनकी रेंज वगैरह बढ़ानी होगी, जिसके लिए मुझे बहुत सारा शुगर चाहिए होगा, रेड स्टोन रिपीटर चाहिए होगा इनको ऑटोमेटिक करने के लिए, और साथ ही में मेरे को बहुत सारी स्पाइडर आई और मशरूम चाहिए होगा। तो गाइस मेरे को बनाना है ये रेड स्टोन लिंक। तो भाई इसको बनाने के लिए मेरे को ब्रास केसिंग चाहिए होगा, तो उसके लिए मेरे को ब्रास बनाना पड़ेगा। तो चलो गाइस सब चीजें रेडी हो चुकी है। फटाफट से भाई मैंने जितने भी स्पॉनर इनको पूरा मैक्स अपग्रेड कर दिया है। अब इनको पैक कर लेते हैं और लेकर चलते हैं सीधा अंदर की तरफ। और यहाँ पे मैंने एक स्कैनर डोर भी लगा दिया है ताकि मैं अंदर और बाहर आसानी से आ जा पाऊँ। मैंने इनके अंदर रेड स्टोन रिपीटर डाल दिया है, तो अब ये स्पॉन तो नहीं होंगे, बट फिलहाल मुझे इनके अंदर भाई कॉन्फ़िगरेशन करना होगा ताकि मैं इनको स्पॉन भी कर पाऊँ अपने हिसाब से। गाइस मैंने यहाँ पे एक सेटअप तैयार करके रखा हुआ है भाई, जैसा कि यहाँ पे जितना भी एक्सपी आएगा, ये एक तरह का एंडर होपर है, मतलब जितना भी ये रेंज देख रहे हो आप, मैं इसको बंद भी कर सकता हूँ और चालू भी कर सकता हूँ। इस एरिया में जितने भी चीज़ें मॉब ड्रॉप करेंगे ये सब खींच लेगा, चाहे वो एक्सपी हो चाहे वो उनकी लूट हो। तो फिलहाल गाइस जितनी भी एक्सपी होगी वो यहाँ पे आएगी, यानी कि इनके कंटेनर में भर जाएगी एक्सपी, और मैं उस एक्सपी को निकाल भी पाऊंगा इस टैप से, और जितना भी सामान आएगा वो बैरल्स में भर जाएगा भाई इस तरीके से। बैरल में जितना भी फालतू का सामान आएगा वो मैं यहाँ ट्रैश can में डंप कर दूंगा, मतलब यहाँ पे जो मेरे को चीज़ नहीं चाहिए। सो गाइस चलो भाई स्टार्ट करके देखते हैं। तो सबसे पहले तो गाइस ये मशीन मैंने स्टार्ट कर दी जिसमें लूटिंग वगैरह की चीज़ें डली हुई है, मतलब अपग्रेड डले हुए हैं। तो अब जरा मॉब स्पॉनर को स्टार्ट करके देखते हैं कि ये किस तरीके का काम कर रहा है भाई। So let's go. तो यहाँ पे गाइज आप देख सकते हो भाई तबाही मचना शुरू हो गई है, और यहाँ पे देख रहे हो आप ये, और गाइज यहाँ पे बहुत ज्यादा लैग होना शुरू हो गया है क्योंकि गाइज ये अपनी पूरी एफिशिएंसी के साथ चल रहा है ये स्पॉनर। ओ गाइज ये बहुत ज्यादा तगड़ा चल रहा है गाइज, बहुत ज्यादा तगड़ा। और ये आइटम्स की वजह से ना गाइस मेरे को बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है, क्योंकि आइटम जो है भाई यहाँ पे जा नहीं रहे हैं अभी बाहर की तरफ। तो मुझे अब यहाँ पे पाइप जोड़ना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले गाइस जितनी भी चीजें मैं यहाँ पे ब्लैक लिस्ट करने वाला हूँ, जैसे ये हेड मुझे ब्लैक लिस्ट करना है, एमरल्ड ब्लैक लिस्ट करना है, हार्ट करने हैं, ये चीजें मेरे को चाहिए होंगी, तो ये मैंने यहाँ पे कर दी है ब्लैक लिस्ट। चलो गाइस अब फटाफट से इस सामान को डंप करना शुरू करते हैं, यानी कि मुझे आइटम पाइप चाहिए होगा। और अब मैं यहाँ पे डंप करने वाला हूँ सभी चीजें भाई इस तरीके से। तो देख रहे हो यहाँ पे कितना जल्दी डम हो रही है सब चीजें। तो फिलहाल गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कितना सारा सामान मेरे पास आ चुका है भाई। जो सामान मुझे चाहिए अब यहाँ पे वही रहेगा, और अगर मैं अब इसको चलाता हूँ तो अब मेरा सर्वर भी लैग नहीं होएगा और ये सब इजीली चलता रहेगा, क्योंकि इसमें मैग्नेट पावर डल चुकी है बैरल्स में, तो ये संभाल लेंगे इसको। तो मेरी अब ये जगह बिल्कुल भी लैग नहीं होने वाली है। और आप तबाही तो देख ही सकते हो गाइस, कितनी तगड़ी तबाही मच रही है गाइस, देख रहे हो। और ये एक्सपी को मैं इस तरीके से निकाल सकता हूँ।
देख रहे हो एक्सपी वेक्सपी का तो गाइस जुगाड़ हो गया है। तो चलो गाइस अब मेरे पास बहुत सारा रबड़ भी हो चुका है, यानी कि अब मैं प्लास्टिक भी बना सकता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारा रबड़ हो चुका है, तो इससे गाइस मैं बहुत सारा प्लास्टिक बना लूंगा। प्लास्टिक से और नेदर स्क्रैप की मदद से मैं बनाने वाला हूँ इंचेंटमेंट फैक्ट्री। फिलहाल गाइस यहाँ पे बहुत सारा प्लास्टिक बनके तैयार हो गया है, तो अब मैं बना लेता हूँ फटाफट। हटना भाई आगे से, क्योंकि मेरे को ऑल the मोडियम मिल चुका है। तो मैं एक पोर्टल बना लेता हूँ गाइस, जो कि ऑल the मोडियम नगेट से बनता है। तो ये रहा भाई टेलीपोर्टिंग पैड, जो कि मेरे को बनाना है, और इसकी मदद से ही मैं माइनिंग डायमेंशन में जा सकता हूँ गाइस। तो यहाँ पे इसको लगा देता हूँ और अब चलते हैं माइनिंग डायमेंशन में माइन करने के लिए। सो let's go guys, मैं आ चुका हूँ भाई माइनिंग डायमेंशन में, और यहाँ पे गाइस मैं अपने तरीके की माइनिंग कर सकता हूँ जितनी मेरे को चाहिए होगी। तो फिलहाल चलते हैं नीचे की तरफ। आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे हर तरह की माइनिंग मैं कर सकता हूँ भाई। बट गाइस मुझे जाना होगा नेदर राइट के लेवल तक, बहुत सारा नेदर स्क्रैप करने वाला हूँ माइन। और यहाँ पे लगेगी ये बैटरी। अब बस गाइस इसको थोड़ा सा कॉन्फ़िगर करना है, तो ये यहाँ पे बहुत सारे एंशिएंट डेब्रिस निकालना शुरू कर देगा। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो भाई, यहाँ पे बहुत सारे एंशिएंट डेब्रिस है जो अभी माइन होने वाले हैं। लेकिन गाइस उसी हिसाब से मेरा बैटरी भी खत्म होता जा रहा है यहाँ पे, तो मेरे को बैटरी भी देखते रहना है। यहाँ पे देख रहे हो गाइस कितनी स्पीड में बैटरी खत्म हो रहा है। बट यहाँ पे भाई मेरे को बहुत सारे एंशिएंट डेब्रिस भी मिल रहे हैं। तो फिलहाल मैंने बहुत सारे नेदर राइट इनगट बना दिए हैं और अब मैं इसका सीड बना करके गाइस लगाने वाला हूँ ऊपर। एंड गाइस अगर मैं ऊपर का हाल आप लोगों को दिखाऊं तो यहाँ पे देखो भाई मैंने काफ़ी सारे डायमंड के भी एसेंस लगा दिए थे यहाँ पे। तो इन सब में डायमंड के देखो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे डायमंड के सीड लगाए थे, डायमंड, गोल्ड और यहाँ पे आयरन, प्लस यहाँ पे लैपिस, रेडस्टोन और कॉपर के भी एसेंस लगे हुए हैं। और यहाँ ऊपर मैं आपको दिखाऊं तो भाई यहाँ पे बहुत सारे इन्फीरियम एसेंस लगे हुए हैं जो कि यहाँ पे बहुत सारे बन रहे हैं। तो भाई मेरे को ये सबसे ज़्यादा चाहिए था इन्फीरियम एसेंस। और यहाँ पे आप देख सकते हो भाई जितनी भी चीज़ें होंगी वो सारे के सारे यहाँ पे आने वाली है, ये देख रहे हो आप। और यहाँ से मैं एक पाइप निकाल करके लेके जाऊंगा अपनी मेन चेस्ट के अंदर, यानी कि इसके अंदर, फिर मैं उन सबको क्राफ्ट कर पाऊंगा ये इस तरीके से। तो मेरे को इजी पीजी आयरन मिल जाएगा। तो ये सीड्स इस तरीके से काम करते हैं। सारा का सारा मटेरियल हमारा ऑटोमेटिक हो चुका है, प्लस हमारा mob farm भी बन चुका है जिसके अंदर अपने को बहुत सारे एमरल्ड मिल रहे हैं और हार्ट भी मिल रहे हैं भाई। और ये हार्ट मेरे को बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं गाइस, क्योंकि मेरा जैसे ही हेल्थ लो होगा मैं एक हार्ट खाऊंगा तो मेरा पूरा हेल्थ हो जाएगा। मतलब ये एक तरह का इंचेंटेड एप्पल की तरह काम करता है, मगर इंचेंटेड एप्पल बहुत सारे इफेक्ट देता है, ये इफेक्ट नहीं देगा। चलो गाइस अब माइन करने चलते हैं ऑल the मोडियम बहुत सारे। लेकिन उससे पहले गाइस मेरे को यहाँ पे जितने भी मेरे पास ऑल the मोडियम है ना, तो इनसे मुझे बनानी पड़ेगी भाई एक पिकैक्स, क्योंकि गाइस जितना भी ऑल the मोडियम की चीजें होती है वो सारी अनब्रेकेबल होती है, वो कभी ब्रेक नहीं होती, ना उनकी कोई ड्यूरेबिलिटी होती है। तो चलो गाइस सबसे पहले ऑल the मोडियम साइट बना लेते हैं। सबसे पहले अपने को मुंडम पोशन बनाना पड़ेगा और मुंडम पोशन बनाने के बाद अपने को एक डस्ट बनानी पड़ेगी जो कि इस तरीके से बनती है, और इस डस्ट को पकाना पड़ेगा गाइस अपने को।
और पकाने के बाद गाइस जब मैं इस डस्ट को पकाता हूँ ना इस तरीके से, तो ये एक अलग वाले डस्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि ये बन जाएगा कैल्सिनेटेड पाउडर। और ये कैल्सिनेटेड पाउडर से ही गाइस वो साइट बनने वाली है। ओके गाइस, तो शायद मुझे पहले प्लेट बनाना पड़ेगा पिकेक्स के लिए। तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारा ऑल the modem site हो चुका है और हर एक साइट की ड्यूरेबिलिटी गाइस ढाई मिनट की है। क्या मैं इसको बढ़ा सकता हूँ? वैसे गाइस मैं इस चाम इस पोर्शन की जो टाइमिंग है वो बढ़ा सकता हूँ। पता है कैसे? इसका एक चाम बनता है जिसके लिए मुझे बहुत सारा ब्लेज पाउडर चाहिए होगा और छः ही ब्लेज पाउडर चाहिए। तो चलो भाई मैं अपना छः का छः सारा का सारा ब्लेज पाउडर यूज़ कर लेता हूँ। मेरे पास यही ब्लेज पाउडर है, तो इससे बन जाएगा इसे एक चाम। और ये चाम गाइस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा चलेगी। तो गाइस यहाँ पे मैं आ चुका हूँ भाई अपने माइनिंग डायमेंशन में। फिलहाल मैं यहाँ पे जाने वाला हूँ इस तरीके से जंप मार मार के, क्योंकि गाइस अगर मैं डायरेक्ट गया तो भाई फॉल डैमेज से मैं मर सकता हूँ। एंड गाइस मैं इसको चालू करके देखता हूँ भाई ऑल the modem अपने को कहाँ मिलेगा, नीचे मिलेगा कि ऊपर मिलेगा। शायद से गाइस ये ऊपर मिलेगा, मैं ज़्यादा नीचे आ गया हूँ। और यहाँ पे गाइस देखो मेरे को ऑल the modem दिखना स्टार्ट भी हो गया है। तो ये सारा का सारा ऑल the modem मैं निकाल लूँगा भाई यहाँ से। अब मेरे पास ऑल the modem की कमी नहीं होने वाली है गाइस। वो बात अलग है कि मेरे पास कोई भी अच्छा पिकैक्स नहीं है जिससे जैसे कि फॉर्चून वगैरह, जिससे कि मैं बहुत ज़्यादा निकाल सकूँ ऑल the modem. लेकिन हाँ भाई अभी तो जो भी है उससे काम चलाना पड़ेगा। और मेरे पास काफ़ी सारा ऑल the modem आ चुका है, तो चलो भाई हैमर के साथ इसको डबल कर लेते हैं। और गाइज मेरे पास लगभग एक स्टैक के करीब आ गया ऑल the modem. तो अब इसको फटाफट यहाँ पे मैं पका लेता हूँ और इस साइड को रख लेता हूँ अपने बैकपैक में, क्योंकि ये ये साइड बहुत काम की है भाई। और शायद से अब गाइज मेरा पिकेक्स भी बन जाएगा और मेरा आर्मर भी बन जाएगा। ओके गाइस, तो अपने पास बहुत सारा ऑल the modem आ चुका है भाई। और अब इसका पहले प्लेट बनाना पड़ेगा और रोड वगैरह बनाना पड़ेगा। तो ये बन गया गाइस हमारा ऑल the modem का पिकेक्स। और मैं चाहता हूँ कि यार मैं एक तलवार भी बना ही लूँ। तो ये बन गई गाइस अपनी एक ऑल the modem की स्वॉर्ड। तो अपने पास स्वॉर्ड भी आ चुकी है, पिकेक्स भी आ चुकी है। अब जरा आर्मर भी बना के देख ही लो, अगर मैं अगर आर्मर भी बना पाया तो। तो यहाँ पे इस तरीके से हम डायमंड क्राफ्ट कर सकते हैं भाई, इस तरीके से, और काफी सारे डायमंड बन जाएंगे हम अपने पास। Let's go guys, अपने पास पूरा आर्मर सेट आ चुका है। अब मुझे नेदर राइट चाहिए होगा। ओके, और अब मैं इसको स्मिथिंग टेबल में लगाने वाला हूँ और बनाने वाला हूँ अपना एक पूरा आर्मर नेदर राइट का। और अब ये नेदर राइट का आर्मर बनेगा गाइस ऑल the मोडियम का आर्मर। सबसे पहले chest plate, head, legging and last बूट। तो गाइस अपने पास इकतीस ऑल the मोडियम बच भी गए हैं भाई पूरी की पूरी चीजें बनाने के बाद। तो गाइस अब अपने को इस वाले आर्मर की जरूरत नहीं है भाई, अपने पास एक पावरफुल आर्मर आ चुका है और इस आर्मर की कोई ड्यूरेबिलिटी नहीं है गाइस। तो गाइस अब इनको इंचेंटमेंट कर लेते हैं। मेरे पास बहुत सारा नेदरराइट भी आ चुका है, तो अब मैं बनाने वाला हूँ गाइस इंचेंटमेंट फैक्ट्री। चलो गाइस इंचेंटमेंट का भी जुगाड़ हो चुका है, बस मैं यहाँ से थोड़ी सी बुक्स ले लेता हूँ और सबसे पहले आएगा इंचेंटमेंट फैक्ट्री यहाँ पे। और गाइस मैंने वायर वगैरह पहले ही बिछा दी है यहाँ पे। And let's go. अब गाइस ये जो कॉल जनरेटर है इनके अंदर पावर पहुंचाएगा इस तरीके से, और मैं दिखा देता हूँ कि ये काम किस तरीके से करते हैं। अब जैसे कि मुझे कोई इंचेंटमेंट लगानी है अपनी स्वॉर्ड पे, तो सबसे पहले मैं अपनी स्वॉर्ड को यहाँ पे डालूंगा। अरे यार ये वाली स्वॉर्ड इंचेंट नहीं हो रही क्या? और गाइस बुक्स मुझे यहाँ डालनी पड़ेंगी शायद से। गाइस ये वाला स्वॉर्ड इंचेंटमेंट नहीं हो रहा है मेरा। एंड गाइस थोड़ी देर के लिए मैं अपना mob farm बंद कर दूंगा, क्योंकि यहाँ पे mob farm के पास आते मेरा गेम बहुत ज्यादा लैग होता है। तो गाइस ये मेरी स्वॉर्ड पे काम नहीं कर रहा था, लेकिन मैंने स्टोन के स्वॉर्ड पे लगा लगा के बहुत सारी इंचेंटमेंट निकाल ली अपनी पिकेक्स, आर्मर और स्वॉर्ड के लिए। मैंने बहुत सारे बुक्स निकाल के रख लिया जिनको मैं लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो गाइस मेरे को एक और पिकेक्स बनानी पड़ेगी ऑल the मोडियम की। Let's go. अब इनको इंचेंटमेंट कर लेते हैं। सबसे पहले गाइस मैं इसमें एफिशिएंसी लगाना चाहूंगा, तो इन दोनों में ही गाइस मैं एफिशिएंसी लगाऊंगा और एक में लगाऊंगा मैं सिल्क टच और एक में लगाऊंगा मैं फॉर्चून। चलो गाइस मेरी दोनों ही पिकेक्स रेडी हो चुकी हैं फिलहाल, और अपना आर्मर को भी छोटा मोटा इंचेंट कर लेता हूँ भाई प्रोटेक्शन वगैरह के साथ। सो गाइस यहाँ पे मेरा पूरा का पूरा आर्मर जो है गाइस इंचेंटमेंट हो चुका है, मेरी स्वॉर्ड भी और मेरी पिकेक्स भी। अब गाइस मेरे पास एफिशिएंसी और सिल्क टच है, तो अब मैं जाने वाला हूँ माइनिंग डायमेंशन में और निकाल के लेने वाला हूँ गाइस बहुत सारा ऑल the मोडियम। साइट को ऑन करते हैं और चलते guys. And one more thing guys, मैं आप लोगों को एक चीज बताना भूल गया कि जो मैंने आर्मर पहना हुआ है इसके अंदर कोई भी फॉल डैमेज नहीं होता है, तो ये चीज बहुत बढ़िया है भाई इस वाले आर्मर की। और गाइस मैंने अपनी ऑटो माइनर जो लगाया हुआ है उसमें भी देखते हैं भाई कितने ज्यादा एंशिएंट डेब्रिस आ चुके हैं। ओके गाइस तो भाई यहाँ पे काफी सारे एंशिएंट डेब्रिस मेरे पास आ चुके हैं। एंड प्लस गाइस मैंने बहुत सारे ऑल the मोडियम भी माइन कर लिए, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। लगभग मेरे पास भाई दो सौ छप्पन मतलब बहुत सारे हो गए हैं भाई। और उसके अलावा गाइस मेरी यहाँ पे बैटरी वैटरी सब खत्म हो गई है, तो इसको भी उठा लेता हूँ मैं यहाँ से। सो गुड मॉर्निंग गाइस, आज की सुबह गाइस बहुत ही तगड़ी होने वाली है। यहाँ पे मैं जितने भी एंशिएंट डेब्रिस है इन सबको निकाल करके डालने वाला हूँ यहाँ पे अपने। एंड अब गाइस इसको माइन करना शुरू करते हैं, देखते हैं मुझे कितना मिला होगा। ओके गाइस तो ये एक स्टैक से देख रहे हो गाइस कितना सारा मिल गया, मतलब ये दो गुना से तीन गुना से चार गुना पांच गुना हो गया गाइस ये। ओके भाई तो मतलब पांच गुना हो रहा है। तो फॉर्चून की पिकेक्स गाइस बेस्ट है अपने लिए, और इसको भी भाई मैं फटाफट से यहाँ पे कर लेता हूँ। देखो ये तो हो रहा है, ऑल the मोडियम नहीं हो रहा था भाई।
तो चलो गाइस इसको भी देख लेते हैं डायमंड कितने मिले होंगे अपने को। तो गाइस डायमंड भी सेम ही गाइस अपने को पूरे तीन से चार से पाँच गुना मिले हैं। तो मतलब ये वाला मेथड सबसे बढ़िया है गाइस। तो मैं फटाफट से यहाँ पे भाई जितने भी ऑल the मोडियम है इन सबको माइन कर लेता हूँ और देखते हैं अपने पास कितने ऑल the मोडियम हो जाते हैं। तो गाइज मैंने यहाँ पे सारे के सारे ऑल the मोडियम और सारे के सारे डायमंड लगा दिए हैं। तो चलो भाई पार्टी शुरू करते हैं। और गाइज मैंने यहाँ पे मैक्स फॉर्चून लगा के रखा हुआ है अपने पिकेक्स में और मैंने सारे के सारे ओर्स यहाँ पे लगा दिए हैं। तो अब देखते हैं गाइस और पार्टी को शुरू करते हैं, देखते हैं कि अपने को कितने ज़्यादा मिलते हैं यहाँ पे सारे ये और। ओके गाइस तो देखते हैं भाई। ओ भाई साहब गाइस ये अनबिलीवेबल है गाइस, मेरे को बहुत सारे और मिल चुके हैं ऑल the मोडियम के। तो मुझे लगता है गाइस अब मुझे शायद पता नहीं माइन करने जाना भी पड़ेगा नहीं जाना पड़े, क्योंकि मेरे को ये बहुत सारे मिल गए हैं। इवन गाइस मैं इनको भी डबल कर सकता हूँ। ये देखो गाइस मैं हैमर से इनको भी डबल कर सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता नहीं गाइस मुझे इनको डबल करने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी सारे हैं मेरे पास। तो ये तो भाई बहुत ज़्यादा अनब्रेकेबल थिंग्स है। अब बनाते हैं अपना जेट पैक और ये बन गया गाइस अपना जेट पैक, जो कि वुडन जेट पैक है गाइस। इसके अंदर एनर्जी बहुत कम है तो इसको अपग्रेड करेंगे हम। सो ओके गाइस तो अपने को भाई इस वाले मोड पैक में पूरे हंड्रेड डेज हो चुके हैं। तो गाइस यहाँ पे हम अपना mob farm बना चुके हैं और भी बहुत सारी चीज़ें कर चुके हैं और यहाँ पे हम अपनी ऑटोमेटिक चीज़ें भी कर चुके हैं भाई। मतलब हमारे पास फार्मिंग की कोई कमी नहीं है गाइस। बट गाइस अपने को कमी पड़ रही है इलेक्ट्रिसिटी की, और यहाँ पे भाई अपने को एंडर ड्रैगन को भी मारना है और अपने इन टूल्स को भाई तगड़ा बनाना है। मतलब मैं इन टूल्स को अपने और भी ज़्यादा तगड़ा बना सकता हूँ, मतलब अपनी स्पीड वगैरह, अपने हार्ट्स वगैरह काफ़ी चीज़ें बढ़ा सकता हूँ। और ये सब कैसे होगा भाई आप लोगों को इस वीडियो के डे टू हंड्रेड में देखना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड कर दूं तो फटाफट से इस वीडियो को बीस हजार लाइक्स तक पहुंचा दो भाई, जितना जल्दी हो सके। जाते जाते गाइज मैं एक चीज और बनाना चाहूंगा। सो ओके गाइस तो यहाँ पे मैं बना चुका हूँ guys three layers of netherite beacon. अगर आप लोग देखना चाहते हो कि भाई मैं यहाँ पे और क्या बनाने वाला हूँ, क्योंकि ये तो गाइस इस गेम का एक परसेंट आप बोल सकते हो और भाई इसका निन्यानवे परसेंट अभी रहता है। अगर आप लोग देखना चाहते हो ये वाला सीरीज आगे तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करो। मिलते हैं हम आप लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए guys bye, take care, see you in the next episode and as always ciao ciao.